हेलो दोस्तों, मैं हूं शारिफ खान और आप देख रहे हैं all type knowledge channel. Vaccinator और सहायक भाइयों से आज मैं एक बात कहना चाहता हूं। जन सुनवाई, ट्विटर और प्रदर्शन और पत्र के माध्यम से अब तक हमने बहुत झक मरा ली, ठीक है। अब कुछ नया करने का दौर आ चुका है। डायरेक्ट टू डीएम साहब से बात करो, ठीक है, सब लोग। और मैं आप लोगों को बता दूं, जन सुनवाई ऐप पर जब मैंने कहा था कि सरकार से बातचीत करो, तो टोटल मिलाकर के एक सौ सैंतीस लोगों ने जन सुनवाई ऐप पर जो है एप्लीकेशन डाली है। तो एक सौ सैंतीस लोगों से कुछ हो जाएगा? आप लोग बताओ। मतलब मेरी जानकारी के अनुसार जितने लोगों ने मुझसे संपर्क किया और उसके बाद मैंने भी जहां तक हो सका इस बात की पूरी तफ्तीश की, तो एक सौ सैंतीस लोगों ने जो है, और वैक्सीनेटर की संख्या कितनी है? हजारों में। पूरे भारत से वैक्सीनेटर, चाहे वो उत्तर प्रदेश के हों, बिहार के हों, आसाम के हों, बंगाल के हों, कहीं के भी हों, पूरे देश, पूरे देश के वैक्सीनेटर को, को एक होने की इसमें ज़रूरत है ना। एक सौ सैंतीस लोगों ने जन सुनवाई ऐप पर शिकायत दर्ज कराई, वो भी वहां से सचिवालय से पशु चिकित्सा अधिकारी को अग्रसर कर दी गई। तो ऐसे काम नहीं बनेगा। अगर आप लोग चाहते हैं कि आप लोग पक्के हों, आपका मानदेय बढ़ा दिया जाए, तो आप सब लोगों को एक साथ आना पड़ेगा, ठीक है। इसको वीडियो में देख करके और खिल्ली उड़ा के इसको ख़त्म मत करो। अगर आप चाहते हैं वाकई आप इस चीज़ को लेके, अगर आपके अंदर वाकई जो है ऐसा है कि आप चाहें, चाहते हैं कि हम भाई पक्का कर दिया हो, सम्मानजनक मानदेय के साथ हमें जो है कार्य प्रणाली में इसमें हमें शामिल किया जाए, तो आप लोगों को जो है लगातार लड़ना पड़ेगा। मैं लड़ने की फाइट की बात नहीं कर रहा हूँ, फिजिकली फाइट की। मैं कह रहा हूँ कानून के दायरे में रह करके सरकार से मांग करना पड़ेगी और लगातार सरकार को बताना पड़ेगा कि इस तरह से काम नहीं चलेगा, ठीक है। तो दोस्तों मैं बस यही देख रहा हूँ आजकल के जितने भी आधे से ज़्यादा तो लोग वैक्सीनेटर बेकार की बातें करते हैं, ठीक है। सब बिल्कुल जाहिल जनता और जाहिल वाले जो है काम करते हैं। अरे आप लोगों को जोड़ा गया है, अपने एम को क्यों भूल रहे हो आप? मकसद क्या है उस पर, उससे फोकस हटा लिया सबने। अब मैं देख रहा हूँ, मैं वीडियो डालने में कुछ लेट कर देता हूँ, तीन चार दिन हो जाते हैं, तो लोग जो है ग्रुप में भी इधर उधर की सारी बातें करते हैं, वैक्सीनेटर और सहायक से संबंधित बात कोई नहीं करता। अरे भाई लोगों, अपना फोकस, ये इतिहास गवाह है, इतिहास शिक्षा मित्रों का इतिहास ले लो, ट्वेल्व ऑपरेटर्स जितने थे उनका इतिहास ले लो, उनके साथ क्या हुआ था।
शिक्षा मित्र और ट्वेल्व ऑपरेटर को उन्होंने कितना कठिन परिश्रम किया था। उस जमाने में ना व्हाट्सअप था, ठीक है, और ना ये सोशल मीडिया थी जो इसके थ्रू वो सब एक दूसरे से जुड़ जाते, लेकिन फिजिकली फिजिकली एक दूसरे के पास जा कर के अटैच हुए, लाखों की तादाद में तादाद में इकट्ठे हुए और उसके बाद लखनऊ गए, धरने दिए और हद ये है कि लास्ट में अखिलेश सरकार ने उनको जो है परमानेंट कर दिया था। परमानेंट हो गए थे वो सब, लेकिन बाद में जो बीजेपी की गवर्नमेंट आई, योगी जी की सरकार आई उत्तर प्रदेश में, उसके बाद उनको जो है फिर अनपरमानेंट कर दिया, मतलब कि संविदा कर्मी कर दिया, जैसे कि वो पहले थे। तो ये सब जो है लगातार मेहनत करने से होगा, ऐसा नहीं होगा कि मुद्दा कुछ दिनों के लिए उठाया और बाद में जो है इसको सब फजूल के लिए छोड़ दिया। लगातार इस मुद्दे पे बने रहो, ठीक है। कोई भी अपडेट आता है तो आप लोगों तक पहुंचाता हूं मैं। मैं इस काम में लगातार लगा हुआ हूं। A to Z news paper और इंटरनेट वेबसाइट जितनी भी है, पशुधन की वेबसाइट, पशुपालन विभाग की वेबसाइट, और उत्तर प्रदेश की नहीं, आसाम, छत्तीसगढ़, बंगाल, हरियाणा, पंजाब, बिहार और अपने मध्य प्रदेश, जितने भी पशुपालन हैं राज्यों के अंदर, लगातार एक एक वेबसाइट का अनुसरण कर रहा हूं वहां जाकर, ठीक है। तो कहीं से कोई भी जानकारी का लिंक आता है तो तुरंत वीडियो के माध्यम से आप लोगों को बता देता हूं। तो आप लोग अपने पद से जो है विचलित मत होइए, अपने मार्ग से। जिस मार्ग पर आप शुरू से डटे हुए हैं उस पर आपको डटे रहना है। अगर इसके पश्चात आपने जो है जरी सी भी ढील दिखाई तो अब इसके बाद कुछ नहीं हो सकता। 2021 का इलेक्शन आने वाला है। 2021 के इलेक्शन से पहले अगर आप लोगों का कुछ नहीं हुआ तो मैं बता रहा हूं 2021 के बाद फिर गवर्नमेंट दोबारा से पांच साल के लिए बन जाएगी। किसी नेता को या किसी को भी तुम्हारी धरनों की या तुम्हारी परेशानियों की कोई परवाह नहीं होगी, ठीक है। तो मैं कह रहा हूं 2021 के इलेक्शन से पहले पहले सरकार से बातचीत करो, सरकार से बातचीत करो लगातार कि आप लोगों को सम्मानजनक सम्मानजनक मानदेय आप लोगों तक पहुंचाया जाए। सरकार आपको सम्मानजनक मानदेय दे, आपकी सैलरी फिक्स करे। उसके बाद आपसे चाहे आठ घंटे के बाद चाहे बारह घंटे आपसे काम ले, ठीक है, लगातार। सैटरडे संडे ऑफ, सैटरडे तो ऑफ नहीं रहता सरकारी विभाग में, संडे ऑफ रहता है, आपसे संडे को भी काम ले, लेकिन आपका मानदेय फिक्स कर दे। बताओ ये बात गलत तो नहीं है? लेकिन अब इसको करने के लिए हम लोगों को क्या करना है, जितने भी वैक्सीनेटर हैं पहले तो सब एक दूसरे से जुड़ जाओ, ठीक है। हर एक जिले में, हर एक जिले में एक जो है अपना एप्लीकेशन लेटर लिखो अपने डीएम साहब के लिए, ठीक है। एप्लीकेशन लेटर लिखने के बाद पूरी यूपी में हर ज़िले से उस ज़िले में जो डीएम साहब बैठे हुए हैं उनको एप्लीकेशन लेटर दो और उसमें अपनी पूरी बात लिखो कि हम लोग जो है सम्मानजनक मानदेय चाहते हैं और हमारी बात सरकार तक पहुंचा दी जाए, ठीक है। बिना धरना दिए, इसमें धरना प्रदर्शन नहीं करना है, बस एप्लीकेशन लेटर लिखना है और डीएम साहब को जो है रिसीव करा देना है, ताकि डीएम साहब के यहाँ से जो है सीधा जो है लखनऊ जाएगी और पूरी यूपी में जितने भी ज़िले हैं, ठीक है, यूपी के अंदर हर ज़िले से जाना है। आप लोगों के अंदर एक सबसे बुरी बात यह है कि आप लोगों से अगर कोई बात समझाओ, कोई तरकीब, कोई टेक्निकल बात आप लोगों को बताओ कि इस तरह से काम लेना है, तो उसमें से 150 लोग सुनते हैं, बाकी सब जितने भी हैं सब लेजी हैं, आलसी लोग हैं। तो लेजीपन को, आलसीपन को छोड़ो, ऐसा नहीं सोचना चाहिए कि भाई वो कर लेगा, हम जाके क्या करें। सबको एकजुट होकर के काम करना है, तभी जाकर के कुछ होगा, ठीक है। तो सम्मानजनक मानदेय अगर आप लोगों को चाहिए तो आप जो है एप्लीकेशन लेटर लिखिएगा और डीएम साहब के यहाँ जाके उसको रिसीव कराओ, उसकी रिसीव की कॉपी अपने साथ दो, ताकि नेक्स्ट स्टेप में जब सेकेंडली एप्लीकेशन दूसरी वाली आप लगाएंगे तो पहली वाली की जो कॉपी है वो उसमें पिन कर देना है, ठीक है। पिन करने के बाद जन सुनवाई ऐप से थ्रू अटैच करने के बाद और जो जन सुनवाई ऐप का जो पेपर निकलता है वहां से रिसिप्ट निकलती है, उसको अटैच करने के बाद सीधे लखनऊ सचिवालय पहुंचाना है, ठीक है। फिर डीएम साहब के यहाँ से लखनऊ सचिवालय जाएगी और एक्शन जो होगा इस पर तुरंत मुख्यमंत्री के यहाँ से होगा, जिसको अगर वो गवर्नमेंट नहीं भी रखना चाहेगी तो उससे ये अफसोस की बात नहीं होगी कि सरकार तक बात नहीं पहुंच रही है, ठीक है। सरकार तक आपकी बात तो पहुंची, ठीक है। अगर सरकार ने आपको ठुकरा भी दिया मान लो, तो उसके बाद अगला कदम उठाया जाएगा, लेकिन ऐसा तो नहीं होगा। जन सुनवाई ऐप पे 150 वो 135 लोगों ने जो है अप्लाई किया था, हजारों की तादाद में आप लोग हो तो 135 लोगों के अप्लाई करने से बताओ कुछ हो जाएगा? जिस जिसको मेरी बात समझ में आई हो इस पे ध्यान दो और सब लोग एकजुट हो जाओ, ठीक है। अब मैं बस क्या बताऊं आप लोगों को, यही बताने के लिए आया था। फिर मिलूंगा नई वीडियो के साथ। और जिसने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लेना। और व्हाट्सएप का जो मेरा ग्रुप है वो हो चुका है फुल। अब बहुत सारे लोग उससे जुड़ने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन उससे जुड़ नहीं पा रहे हैं क्योंकि उसमें जितने लोगों की कैपेसिटी थी वो फुल हो गया, ठीक है। तो मेरे यूट्यूब चैनल से जुड़ जाइए, इसमें नॉन लिमिट होती है, मतलब कितने भी जुड़ सकते हैं। जुड़ने के लिए सब्सक्राइब करके घंटी को दबाओगे, ऑल का बट ऑल जो लिखा हुआ ऑप्शन आएगा उसको सेलेक्ट कर लेना, आप मेरे सब्सक्राइबर बन जाओगे। मैं हर चीज़ की जानकारी वीडियो के माध्यम से देता हूं और फिर वही वीडियो जो है व्हाट्सएप ग्रुप में जाती है। तो जो लोग मेरे भाई मेरे साथ जुड़ना चाहते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लो और मेरी बातों पे ध्यान ज़रूर देना। चलिए फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय।